हाथी और छिपकली। एक घने जंगल में एक मोटा और घमंडी हाथी रहता था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। उसे उसके बाकी के हाथी साथी समझाते रहते थे, पर वो उनकी बात नहीं सुनता था। एक बार हाथी जंगल में घूम रहा था कि उसकी नजर पेड़ पर बैठे छिपकली पर जाती है। हाथी उसके पास जाकर कहता है,
अरे ओ छिपकली, सच सच बताना, तुम्हें मुझसे डर लगता है कि नहीं?
अरे तुमसे भला कौन डरेगा, मैं नहीं डरती तुमसे, जाओ यहाँ से, मेरी नींद खराब मत करो।
तुम्हारी ये मजाल कि तुम मुझे यहाँ से जाने के लिए कह रही हो। मैं इस जंगल का सबसे बड़ा जानवर हूँ, सब मुझसे डरते हैं और तुम इतनी सी होकर मुझे बोल रही हो। अब देखो मेरी ताकत।
ऐसा कहकर हाथी अपनी सूंड से पेड़ को पकड़कर हिलाने लगता है, जिस वजह से छिपकली पेड़ से नीचे गिर जाती है। तब छिपकली कहती है, अरे मोटे घमंडी हाथी, इतना अपनी शक्ति का घमंड करना अच्छी बात नहीं है। देखना कभी कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा।
<laughs> मुझे किसी के मदद की जरूरत नहीं। और हाँ, अब कभी भी मैं दिखाई दूं तो मुझे सलाम करते जाना, समझे?
हाथी ऐसा कहकर वहां से चला जाता है। छिपकली फिर से पेड़ पर जाकर सो जाती है। हाथी आगे आगे जाते रहता है कि तभी वो एक मकड़ी के जाल में फंस जाता है। उसे बहुत डर लगने लगता है। तब वो सोचता है,
अरे छी छी, यह मकड़ी का जाल, मुझे इस जाल से बहुत डर लगता है। अब क्या करूं, कैसे निकलूं यहाँ से?
ऐसा कहकर हाथी डर के मारे जाने लगता है। तब छिपकली हाथी की आवाज की तरफ जाती है और वहां जाकर देखती है तो क्या, हाथी मकड़ी के जाल में फंस गया था। उस जाल में वो डरा हुआ दिख रहा था। तब छिपकली कहती है, अच्छा तो तुम भी डर सकते हो, पर इस मामूली मकड़ी की जाल से भला क्यों डरना।
अरे चुप कर, मैं कोई डरा हुआ नहीं हूँ। मैं अभी इस जाल को फाड़ कर निकालता हूँ, देखती रहो तुम।
हाथी अपनी पूरी ताकत लगाता है और जाल को फाड़कर जाल से बाहर आता है और अकड़ के साथ वहां से चला जाता है। उस जंगल में एक गहरा तालाब था। उस तालाब की दूसरी ओर जाने के लिए तालाब कर एक लकड़ी का पुल था, पर अब पुल की हालत खराब हो चुकी थी। वो टूटने की कगार पर था। एक बार हाथी तालाब की दूसरी ओर जाना चाहता था, इसलिए वो पुल के पास आता है कि तभी तालाब का एक मेंढक कहता है,
अरे हाथी, तुम्हारे वजन से ये पुल टूट सकता है और तुम गहरे पानी में गिर सकते हो, इसलिए कृपया करके इस पुल पर मत चढ़ो।
अरे तुम मुझे बताने वाले कौन होते हो? मैं तो तालाब के उस पार जाकर ही रहूंगा।
हाथी मेंढक की बात नहीं सुनता है और पुल पर चढ़कर चलने लगता है। पर जैसे ही हाथी तालाब के बीचों बीच आता है तो पुल टूट जाता है और हाथी गहरे पानी में गिर जाता है। पानी गहरा था, वहां पे कीचड़ भी भरा हुआ था, इसीलिए हाथी वहीं पर फंस जाता है। वो बहुत कोशिश करता है बाहर निकलने की, पर वो बाहर नहीं आ पाता। तब वहां के मेंढक उस पर हंसते रहते हैं। ये सब छिपकली देख लेती है और वहां आकर कहती है, अरे मेंढक, इस पर ऐसे मत हंसो, हमें तो इसकी मदद करनी होगी, नहीं तो ये डूबकर यही मर जाएगा।
जब इसे बताया तो इसने हमारी बात ही नहीं सुनी। अब हम छोटे जानवर इस बड़े हाथी की कैसे मदद करेंगे?
अब हाथी धीरे धीरे पानी में डूबता जा रहा था। वो मदद के लिए चिल्लाने लगा था। तब छिपकली को उस पर दया आती है और वो जल्दी से जाकर उसके दूसरे साथी हाथी के पास जाती है और उसे हाथी की मदद करने के लिए कहती है। हाथी का साथी एक बड़ी सी रस्सी लेकर तालाब के पास आता है और उस रस्सी से हाथी को खींचने लगता है। थोड़ी ही देर में हाथी गहरे पानी से बाहर आता है। तब वो दूसरा हाथी कहता है,
देखो, इस छोटी सी छिपकली की वजह से आज तुम्हारी जान बच गई। अब तो अपना घमंड छोड़ दो हाथी, और कोई कुछ कहता है तो उसकी बात सुना करो। आज के बाद मैं कभी भी किसी को परेशान नहीं करूंगा और ना ही किसी को डराऊंगा। मुझे माफ कर दो छिपकली।
उस दिन के बाद से हाथी सबसे अच्छा बर्ताव करने लगता है। छिपकली हाथी को माफ करके उसकी दोस्त बन जाती है और वो उसके पीठ पर बैठकर जंगल घूमने लगती है। इसीलिए कहते हैं कि हमें कभी भी अपनी ताकत से छोटों को डराना नहीं चाहिए, सबसे प्यार से और मिलजुल कर रहना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी छोटे भी हमारे मुसीबत के समय में हमारे काम आ सकते हैं, हमारी मदद कर सकते हैं।
लोमड़ी की चुगली। एक घना जंगल था। जंगल में एक बहुत बड़ा शेर था। एक दिन शेर भोजन की तलाश में इधर-उधर घूम रहा था। तभी वो थक कर एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है। उसी पेड़ के ऊपर एक बंदर रहता था। बंदर शेर को देखकर नीचे उतरता है और शेर से पूछता है,
अरे महाराज, आप कुछ परेशान और कमजोर दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, मुझे भूख लग रही है और कहीं भी भोजन नहीं मिल रहा। मैं भोजन की तलाश में घूम घूम कर थक चुका हूँ।
महाराज, मेरे पास कुछ फल है, अगर आप खाना चाहो तो मैं आपके लिए लेकर आ सकता हूँ।
हाँ जाओ जाओ, मुझे आज बहुत भूख लग रही है, फल ही खाकर अपना पेट भरूंगा।
बंदर शेर को फल लाकर देता है। शेर फल खाकर बंदर का शुक्रिया अदा करता है।
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने मेरी भूख मिटा दी। आज से तुम मेरे साथ रहोगे।
उस दिन से शेर और बंदर दोनों साथ ही रहने लगते हैं। दोनों साथ जाते हैं, बातें करते हैं, पूरा दिन एक अच्छे मित्र की तरह बंदर और शेर साथ ही रहा करते थे। बंदर और शेर की इस दोस्ती पर लोमड़ी की नज़र थी।
इस बंदर की इतनी मजाल कि वो महाराज से दोस्ती कर रहा है। मुझे ही कुछ करना पड़ेगा जिससे इन दोनों की दोस्ती टूट जाए।
ये सोचकर लोमड़ी एक दिन शेर के पास जाती है।
महाराज, आप क्यों इस बंदर से दोस्ती कर रहे हो? ये आपके बारे में बुरा भला कहता फिर रहा है।
शेर आश्चर्यचकित होकर लोमड़ी से कहता है,
क्या सच में? क्या वाकई मेरा दोस्त बंदर मेरी बुराई कर रहा है?
जिस पर लोमड़ी कहती है,
जी हाँ महाराज, बंदर कह रहा था कि आप उसके जैसे इस पेड़ से ऊपर पेड़ पर छलांग नहीं मार सकते। बंदर सारे जंगल में अपनी तारीफ़ कर रहा था।
ये कहकर लोमड़ी वहाँ से चली जाती है। लोमड़ी की बात पर शेर को विश्वास नहीं होता। शेर आकर ये सारी बात बंदर को बताता है और उससे पूछता है कि क्या उसने ऐसा कहा था। बंदर साफ़ इनकार कर देता है। इस बात पर शेर को समझ आ जाता है और वो बंदर से कहता है,
दोस्त, वो लोमड़ी चालाक है। वो अपनी बातों में हम दोनों की दोस्ती को तोड़ना चाहती थी। हम दोनों को मिलकर उसे सबक सिखाना होगा, वरना उसकी वजह से हमारी दोस्ती टूट जाएगी।
अगले दिन लोमड़ी शेर के पास आती है।
महाराज, आप अभी भी इस बंदर पर विश्वास कर रहे हैं? वो आपके बारे में बुरा भला कह रहा था। आपको बिल्कुल भी विश्वास नहीं करना चाहिए।
शेर गुस्से से उससे बोला,
तुम यहाँ से चली जाओ। तुम हमारी दोस्ती को तोड़ना चाहती हो। मैं तुम पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करूँगा। मैं तुम्हें इस जंगल से निकालता हूँ। अगर तुम फिर से मुझे दिखाई दी तो मैं तुम्हें खा जाऊँगा।
लोमड़ी डर कर वहाँ से भाग जाती है। तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? कि हमें कभी भी दूसरों की बातों पर आकर अपने दोस्तों पर शक। मूर्ख जिराफ। एक घना जंगल था, जहाँ एक खतरनाक बाघ रहता था। चील, सियार और चीता उसके सेवक के रूप में हमेशा उसके साथ रहते थे। बाघ रोज शिकार करके भोजन करता और ये तीनों उस बचे हुए शिकार से अपना पेट भरते थे। एक दिन उस जंगल में एक जिराफ आ गया, जो अपने साथियों से बिछड़ गया था।
बाघ ने कभी जिराफ नहीं देखा था। चील ने बाघ को बताया कि ये जिराफ है और ये जंगल में नहीं रहता, शायद पास के जंगल से आया होगा। आप इसका शिकार करके अपना पेट भर सकते हो। चीता और सियार को भी चील की बात अच्छी लगी। तीनों की बात सुनकर बाघ ने कहा,
नहीं, ये हमारा मेहमान है, मैं इसका शिकार नहीं करूंगा।
बाघ जिराफ के पास गया और जिराफ ने उसे सारी बात बताई कि वो किस तरह अपने साथियों से बिछड़कर जंगल में पहुंच गया।
मैं बहुत परेशान हूँ महाराज, मेरी मदद कीजिए। मैं अपने साथियों से बिछड़कर इस अनजान जंगल में पहुंच गया हूँ। सुबह से कुछ नहीं खाया है।
बाघ को उस कमजोर जिराफ पर दया आई।
तुम हमारे मेहमान हो, इस जंगल में ही रहोगे जब तक तुम्हारा जी करे।
चील, चीता और सियार इस बात को सुनकर मनी मन जिराफ को कोसने लगे।
ये महाराज भी न जाने क्यों इतने दरियादिल बन रहे हैं। अगर आज ये इसको छोड़ते नहीं तो इस मोटे ताजे जिराफ का मांस खाने को मिलता।
जिराफ ने बाघ की बात मान ली और जंगल में ही रहने लगा। जल्द ही जंगल की घास और हरी पत्तियां खाकर वो तंदुरुस्त हो गया। इस बीच एक दिन बाघ की जंगली हाथी से लड़ाई हो गई और बाघ बुरी तरह से घायल हो गया। वो कई दिनों तक शिकार नहीं कर पा रहा था। शिकार न करने की वजह से बाघ और उस पर निर्भर चील, चीता और सियार कमजोर होने लगे। जब कई दिनों तक उन्हें कहीं भी खाने के लिए कोई भोजन नहीं मिला तो सियार ने बाघ से कहा,
महाराज, आप बहुत कमज़ोर हो गए हो और अगर आपने शिकार नहीं किया तो हालत और ज़्यादा ख़राब हो सकती है।
इस पर बाघ ने कहा,
मैं इतना कमज़ोर हो गया हूँ कि अब कहीं भी जाकर शिकार नहीं कर सकता। अगर तुम लोग कहीं जानवरों को लेकर आओ तो मैं उनका शिकार करके अपना पेट और तुम दोनों का पेट भी भर सकता हूँ।
इतना सुन के सियार ने लपाक से कहा,
अरे महाराज, अगर आप चाहें तो हम जिराफ को यहाँ लेकर आ सकते हैं, आप उसका शिकार कर लीजिए।
बाघ ये सुनकर गुस्सा हो गया और बोला,
वो हमारा मेहमान है, उसका शिकार मैं कभी नहीं करूंगा।
तभी सियार ने महाराज से पूछा,
अगर वो स्वयं आपके सामने खुद को समर्पित कर दे तो? हाँ, तब मैं उसको खा सकता हूँ।
फिर सियार ने चील और चीता के साथ मिलकर एक योजना बनाई और जिराफ के पास जाकर बोलने लगे,
हमारे महाराज बहुत कमजोर हो गए हैं, उन्होंने कितने दिनों से कुछ नहीं खाया। अगर महाराज हमें भी खाना चाहे तो हम खुद को भी उनके सामने समर्पित कर देंगे।
सियार की बात सुनकर चील, चीता और जिराफ भी बोलने लगे,
मैं भी महाराज का भोजन बनने के लिए तैयार हूँ।
चारों बाघ के पास गए और सबसे पहले चील ने कहा,
महाराज, मुझे अपना भोजन बना लीजिए।
सियार बोला,
तुम बहुत छोटे हो, तुम भोजन क्या नाश्ता भी नहीं बन पाओगे।
फिर चीता बोला,
महाराज, आप मुझे खा लीजिए।
तब सियार ने कहा,
अगर तुम मर जाओगे तो बाघ का सेनापति कौन बनेगा?
फिर सियार ने खुद को समर्पित किया। तब चील और चीता बोले,
तुम्हारे बाद महाराज को सलाह कौन देगा? उनका सलाहकार कौन बनेगा?
जब तीनों को बाघ ने नहीं खाया तब जिराफ ने भी सोचा। तब जिराफ बोला,
महाराज, आप मुझे खा लीजिए, क्योंकि मैं तो आपका मेहमान हूँ।
इतना सुनते ही बाघ, चीता और सियार उस पर झपट पड़े। इससे पहले कि जिराफ कुछ समझ पाता, उसके प्राण शरीर से निकल चुके थे और चारों उसे अपना भोजन बना चुके थे। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें बिना सोचे समझे किसी की बातों में नहीं आना चाहिए। साथ ही चालाक और धूर्त लोगों की मीठी मीठी बातों का भी भरोसा नहीं करना चाहिए। हमारी ऐसी अमेजिंग कहानियां सुनने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।